इस वीडियो में हम समझेंगे कि pressure और Stress में डिफरेंसेस क्या होता है। ये एक्चुअली मोस्ट फेमस क्वेश्चन है ऑफ mechanical engineering. अगर आप किसी भी इंटरव्यू को अपे, अ, कभी अपीयर किए होगा मैकेनिकल में तो ये क्वेश्चन जो है मोस्टली पूछा ही जाता है कि pressure और स्ट्रेसेस में डिफरेंस क्या होता है। एक्चुअली स्टूडेंट्स के बीच में जनरली ये एक मिसकंसेप्शन होता है कि pressure और Stress जो है दोनों का यूनिट्स जो है वो सेम होता है, फार्मूला सेम होता है, तो ऐसा लगता है कि ये दोनों एक सिमिलर क्वांटिटी है। बट अगर अभी आप थोड़ा देर वीडियो देखोगे तो आप खुद से डिसाइड करोगे कि दोनों में जो है बिल्कुल लाइक ज़मीन और आसमान का फ़र्क है, ठीक है। तो कैसे है ये डिफरेंसेस हम समझते हैं। सबसे पहले डिफरेंस जो है समझते हैं क्या होता है। जब भी जो pressure होता है, ये pressure आपका external force per unit area होता है, ठीक है। ये जो pressure होता है ये एक्सटर्नल फोर्स की वजह से होता है, ये आपका एक्सटर्नल फोर्स की वजह से होता है, ठीक है, एक्सटर्नल फोर्स की वजह से। बट अगर हम स्ट्रेसेस जो स्ट्रेसेस का बात करें, ये जो है आपका होता है इंटरनल फोर्स की वजह से, इंटरनल फोर्स। अब देखो ये एक्सटर्नल फोर्स और इंटरनल फोर्स कहने का मतलब क्या है। जैसे ये एक कोई बार है, ठीक है, इस पे हमने फोर्स लगाया, लगाया तो हमने एक्सटर्नली फोर्स, बट स्ट्रेसेस का जो मेन रीजन होता है वो ये होता है कि जब हम ये फोर्स लगाते हैं तो यहाँ पे डिफॉर्मेशन होना स्टार्ट होता है किस, हाँ, इस बॉडी के क्रॉस सेक्शन पे, तो इसके वजह से इस बॉडी में जो है एक इंटरनल रेजिस्टेंस फोर्स जो है इंटरनल इंड्यूस्ड, इंटरनली जो है फोर्स इंड्यूस हो जाता है। तो ये जो इंटरनली इंड्यूस्ड फोर्स होता है, ये फोर्स जो है Stress का रीजन होता है। बट pressure के केस में कोई भी बॉडी है, अगर आप बाहर से फोर्स लगा रहे हो, फोर्स लगा रहे हो तो ये जो फोर्स है, ये फोर्स जो है रीजन होता है किसका, pressure का। ये चीज़ ध्यान देना है हमेशा, ठीक है। तो जो pressure होता है, pressure के केस में एक्सटर्नल फोर्स रीजन होता है आ, हमारे pressure का, और स्ट्रेसेस के केस में इंटरनल फोर्सेस होता है। एक और यहाँ पे इम्पोर्टेंट इम्पोर्टेंट थिंग है, जो pressure होता है वो ऑलवेज फ्लूइड फोर्स की वजह से जनरेट होता है। फ्लूइड फोर्स जैसे नेचर में जो है हम जैसे एज अ ह्यूमन बीइंग ले लो या फिर इन्वायरमेंट में जो भी चीज़ें हैं, इन सबको, इन सब पे हम pressure मेजर करते हैं। तो एक्चुअली ये जो pressure है वो किसके वजह से होता है, हमारे आसपास के जो एयर मॉलिक्यूल्स हैं उसके वजह से होता है, ठीक है। अगर, अगर मेरे हाथ में ये अगर कोई पेन है, अगर इस पेन को मैं दबा रहा हूँ, तो जब मैं इस पेन को दबा रहा हूँ तो मैं ये नहीं कहूँगा कि इस मेरे दबाने की वजह से इस पेन में pressure इंड्यूस्ड होगा, नहीं, बिल्कुल नहीं। मेरे अ, कोई पेन को दबाने से या अगर मैं किसी भी सॉलिड बॉडी को दबा रहा हूँ या फिर आप किसी भी सॉलिड बॉडी पे फोर्स लगा रहे हैं, तो उसके वजह से उस सॉलिड बॉडी पे pressure कभी नहीं जनरेट होगा, उस सॉलिड बॉडी पे Stress इंड्यूस्ड होगा, उस सॉलिड बॉडी में Stress इंड्यूस्ड होगा। ये चीज़ ध्यान रखना। जब भी Pressure इंड्यूस होता है वो ऑलवेज फ्लूइड पार्टिकल के फोर्स अप्लाई करने की वजह से होता है किसी भी बॉडी पे, फ्लूइड पार्टिकल के। बट स्ट्रेसेस जो है ये डायरेक्टली मैकेनिकल इंपैक्ट की वजह से होता है, ठीक है, मैकेनिकल इंपैक्ट की वजह से। ये चीज़ आपको ध्यान देना है, ओके। नेक्स्ट सेकेंड जो सबसे बड़ा डिफरेंस है वो ये है कि जो Pressure फोर्स होता है ये ऑलवेज नॉर्मल होता है। नॉर्मल इन द सेंस का मतलब यहाँ पे क्या हुआ, जब भी ये किसी बॉडी पे अप्लाई होता है ये नॉर्मल डायरेक्शन में होता है, ओके। बिकॉज फ्लूइड जब भी फोर्स लगाती है, फ्लूइड किसी भी बॉडी पे जब फ्लूइड फोर्स लगाती है वो डिफरेंट डिफरेंट डायरेक्शन में लगाती है, ठीक है, चारों ओर से लगाती है, तो फाइनल जो नेट आउटपुट होता है वो प्लेन के परपेंडिकुलर ही होता है, ठीक है। इसलिए जो Pressure होता है वो ऑलवेज प्लेन के परपेंडिकुलर मेजर किया जाता है, यानी नॉर्मल डायरेक्शन में मेजर किया जाता है, नॉर्मल डायरेक्शन में। बट स्ट्रेसेस के केस में आपको पता होगा कि ये एक टेंसर क्वांटिटी है और ये किसी भी डायरेक्शन में हम मेजर कर सकते हैं, नॉर्मल भी कर सकते हैं, सीयर Stress के केस में कर सकते हैं, ऑब्लिक केस में भी कर सकते हैं, ठीक है। तो इसके केस में कोई नॉर्मल वाला क्राइटेरिया नहीं होता, ये किसी भी आ, किसी भी डायरेक्शन में अप्लाई हो सकता है, ठीक है। थर्ड जो इम्पोर्टेंट डिफरेंसेस है, इसको हम मेजर कर सकते हैं। इसके लिए, इसको मेजर करने के लिए बहुत सारी चीज़ें होती है, ठीक है, लाइक पीजोमीटर हो गया, मैनोमीटर हो गया, डिफरेंशियल मैनोमीटर हो गया, बहुत सारा फलाना ढिमकाना, इतना सारा इंस्ट्रूमेंट है कि आप सोच भी नहीं सकते हो। बट यही Stress ले लो, Stress के केस में हम इसको मेजर नहीं कर सकते हैं। इसको मेजर करने के लिए किसी भी बॉडी में कितना Stress इंड्यूस हुआ उसको पता करने के सबसे पहले हम देखते हैं कि उस बॉडी में कितना डिफॉर्मेशन आया, इलोंगेशन कितना हुआ, फिर उस इलोंगेशन को उसके लेंथ से डिवाइड करके हम उसका स्ट्रेन निकालते हैं। स्ट्रेन को फिर इस हुक्स लॉ वाले फार्मूला में पुट करके तब जाके हम Stress पता करते हैं। Stress को मेजर नहीं कर सकते हम, ओके। और, और क्या डिफरेंसेस है, और कुछ इंपॉर्टेंट डिफरेंसेस है वो मैं बता दे रहा हूँ अभी। देखो, और इसमें डिफरेंसेस क्या है कि Pressure की वजह से जो है Stress जनरेट हो सकता है, ठीक है, Pressure कॉजेज स्ट्रेसेस, ठीक है, Pressure की वजह से Stress हो सकता है, बट Stress की वजह से कभी भी Pressure नहीं हो सकता है, ठीक है। Stress के वजह से कभी भी Pressure नहीं होगा, ठीक है, कभी भी Pressure नहीं होगा। देखो इसका रीजन ये है कि जो Pressure होता है वो ऑलवेज फ्लूइड फोर्स की वजह से लगता है, ऑलवेज ऑलवेज फ्लूइड फोर्स की वजह से लगता है। जैसे यहाँ पे फ्लूइड फोर्स है, ये जो है फ्लूइड चारों ओर से इसमें फोर्स लगा रहा है, ठीक है, चारों ओर से फोर्स लगा रहा है, तो इस Pressure के वजह से क्या होगा कि इस बॉडी में कुछ ना कुछ डिफॉर्मेशन आएगा, ठीक है। जैसे कि वॉल्यूमेट्रिक स्ट्रेन के बारे में पढ़ा होगा तो वहाँ पे वॉल्यूमेट्रिक Stress जनरेट होता है। क्यों होता है? बिकॉज जो फ्लूइड होता है इस पूरे बल्क को जो है वो कंप्रेस कर देता है, जिसकी वजह से इस पूरे बॉडी में वॉल्यूमेट्रिक Stress डेवलप हो जाता है, ठीक है, वॉल्यूमेट्रिक Stress. तो Pressure की वजह से Stress तो हो सकता है, बट Stress की वजह से कभी भी Pressure नहीं हो सकता है, बिकॉज Stress जो जनरेट होता है वो, वो किसी भी कोई बॉडी पे, कोई रेस्ट्रिक्टेड बॉडी पे जब हम डिफॉर्मेशन उसको डिफॉर्मेशन जब हम उस बॉडी में लाते हैं तो इंटरनल रेजिस्टेंस जनरेट होता है, जिसके वजह से, जिसके वजह से क्या होता है, जिसके वजह से Stress जनरेट होता है। तो ये इंटरनल रेजिस्टिव फोर्स होता है जिसकी वजह से Stress होता है। और हमने ये देखा है कि जो Pressure होता है वो एक्सटर्नल फोर्स की वजह से होता है, बट Stress इंटरनल फोर्स की वजह से। तो कभी भी Stress की वजह से Pressure जो है वो जनरेट नहीं हो सकता, ठीक है। ये एक इम्पोर्टेंट डिफरेंस है। नेक्स्ट ये है कि Pressure जो है किसी सेम लेवल पे, किसी भी लेवल पे Pressure जो है वो इक्वल होता है, ठीक है। जैसे मेरा कहने का मतलब ये है, जैसे मान लो ये एक ब्लॉक है, ठीक है, और यहाँ पे इसके कंटेनर के अंदर में यहाँ पे वाटर रखा हुआ है और यहाँ पे हमने एक बॉल रख दिया, तो इस बॉल पे जो Pressure अप्लाई होगा, इस बॉल पे जो Pressure होगा वो सभी डायरेक्शन में, यहाँ पे भी, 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 एवरी डायरेक्शन में Pressure जो है वो सेम होगा, ठीक है, एवरी डायरेक्शन में सेम होगा। बट स्ट्रेसेस के केस में ऐसा नहीं होता है। हमने देखा है कि किसी, किसी डायरेक्शन में प्लेन Stress में जो है प्रिंसिपल Stress हो जाता है, मतलब शियर Stress जीरो और सिर्फ और सिर्फ क्या नॉर्मल Stress रहता है। किसी कहीं कोई ओब्लिक प्लेन है तो उसमें कुछ और Stress का वैल्यू रहता है, कोई, आ, कोई शियर प्लेन है तो उसमें कुछ और रहता है। तो डिफरेंट डिफरेंट प्लेन में जो है डिफरेंट डिफरेंट लेवल पे जो है डिफरेंट डिफरेंट पॉइंट पे यहाँ पे स्ट्रेसेस का वैल्यू जो है वो डिफरेंट होता है, सेम कभी भी नहीं होता है, ठीक है। तो ये पाँच डिफरेंसेस हो गए। हालाँकि मैंने नोट्स इसका नहीं लिखा हुआ है, अच्छे से मैंने प्रॉपर लिखा हुआ नहीं, बट मैंने बहुत ही अच्छे से आपको एक्सप्लेन किया है। अगर आप चाहो तो मैंने जो भी लिखा है एक बार जस्ट आप राइट डाउन कर लोगे तो ये आपको फुल लाइफ के लिए याद हो जाएगा, ठीक है, फुल लाइफ के लिए। तो होप ये टॉपिक आपको क्लियर हुआ होगा। Okay, thank you so much and good luck.